हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको अपने किचन गार्डन में लेके जाने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स चलते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपने किचन गार्डन में टमाटर के कुछ plants उगाए हैं। ये देखिए, और इन्हें लकड़ियों का सपोर्ट दिया है क्योंकि इनकी स्टेम्स बहुत सॉफ्ट होती है, ईजिली टूट जाती है। और इस लकड़ी की सपोर्ट से थोड़ा इनको सपोर्ट रहेगी। और देखिए फ्रेंड्स, कुछ प्लांट जो हम पहले लगाए थे तो ये इनमें अब फूल लग गए हैं और कुछ में टमाटर भी लगना स्टार्ट हो गए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इनमें टमाटर लगना स्टार्ट हो गए हैं। मैं दिखाती हूँ आपको। यहाँ मैंने, ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाती हूँ, इसमें टमाटर लगने स्टार्ट हो गए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, ये पंखुड़ियों वाला टमाटर है। ये देखिए कितने देखने में कितना सुंदर है और इसका टेस्ट भी बहुत अमेजिंग होता है। ये चंबा जैसे हिली एरिया में उगाया जाता है फ्रेंड्स। इस सब्जी में इसका बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आता है। अभी ये छोटा है, कच्चा है, जब ये पक जाता है तो इसका साइज़ भी बहुत बड़ा होता है। तो फ्रेंड्स, इसमें कुछ ये पंखुड़ियों वाले टमाटर हैं और कुछ जो नॉर्मल गोल टमाटर होते हैं ना, कुछ उस, उनके plants हैं इसमें मैंने लगाए हुए। तो फ्रेंड्स, हमें इसके लिए करना क्या है, जो हम बाज़ार से टमाटर लाते हैं ना, तो कई बार वो टमाटर बहुत ज़्यादा पक जाते हैं और गल जाते हैं। तो हमें उन टमाटरों को फेंकना नहीं है, उनके बीज निकालने हैं और गमले में डाल देने हैं और उसमें पानी देते रहना है। पंद्रह बीस दिनों के बाद आपके जो टमाटर के plants हैं वो निकल आएँगे और जब वो थोड़े से बड़े हो जाएँगे ना, तो उन्हें निकाल के हमें अलग-अलग गमले या डिब्बों में लगा देना है। एक गमले या एक डिब्बे में हमें एक ही प्लांट को लगाना है और फिर उसमें अच्छे से नियमित रूप से पानी देते रहना है और खाद देनी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास कोई भी खाद अवेलेबल नहीं है तो घरों में चाय तो बनती है, तो हमें चाय पत्ती को इकट्ठी करना है और गमलों में डाल देना है। चाय पत्ती ठंडी होनी चाहिए। दो तीन दिन की चाय पत्ती इकट्ठा करके हमें गमलों में डाल देना है। ये बहुत अच्छे खाद का काम करती है। और फ्रेंड्स, इसके अलावा अंडे के छिलके होते हैं ना, उन्हें हमें फेंकना नहीं है, उनके छोटे छोटे टुकड़े करके हमें गमलों में डाल देनी है। ये भी खाद का काम करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह हम अपने घरों में टमाटर और सब्जियां उगाकर बाज़ार से जो हमें केमिकल वाली जो सब्जियां मिलती हैं, हम उनसे अपनी सेहत को बचा सकते हैं और पैसे भी बचा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching. Bye bye.